लास्ट वीडियो में हमने देखा था एनलेसिस ऑप डेटा इस वीडियो में हम देखे कि हाव उनलाइन अनलेटिक्स वोक्स जैसे कि हमाँ भी टॉपिक के अंदर है किस तरीके से बहुत साज़े ट्रैक होती है उसके record का collection होता है यकिर हम उस उन चीज़ों के बारे में ज़ना है तो analytics किस तरीके से काम करना है वो समझना पड़ेगा तो आई यह दिखते हैं कि सबसे पहले analytics क्या होता है data become more meaningful यह जितना data आपके पास collector होगा प्लस जितना meaningful data आपके पास collector होगा उतनी जादा आप analytics कर पाऊगे अच्छे से उसको evaluate और track कर पाऊगे जिस तरीके से digital marketing का usage बहुत ही बढ़ रहा है उस तरीके से data बहुत ही meaningful information बनता जा रहा है क्योंकि जो चीज़े हम online marketing के जरीए करते हैं उन सबी चीज़े चीजों को track करके जगा पर data collect होता है अगर हमें वो सारी जगा जहां से data collect हो रहा है all those pieces of collection data अगर हम समझ सकते हैं तो हम हमारे business का एक अच्छा view create कर सकते हैं और आगे future के लिए planning भी कर सकते हैं और each and every activity जो हमारे internet पे हो रहे है या फिर हम जो internet पे कर रहे हैं आजकल वो track हो रहे है जैसे कि कोई add impression है कहीं पे click हुआ कहीं पे purchase हुआ perfect selling हुआ पे sign up, login, कुछ भी हो तो हर वो activity perform जो user करता है वो track होती है जैसे कि view pages होता है file downloads होती है वो male है या female है उनका interest data क्या है for example अगर आप एक ही category की चीज़ को बहुत बार search करते हो तो definitely वो आपको interested category के list के अंदर vote कर देता है यह जो चीज़े possible होती है वो दो तरीके से possible होती है एक तो cookies के जरीए और एक tracking pixel के जरीए तो यह चीज़े होती है वो दो तरीके से possible होती है एक cookies के जरीए और दूसरा होता है tracking pixel के जरीए तो आईए सबसे पहले दिखते है कि cookies क्या होता है क्योंकि इस एक small piece of file है जो client के computers के अंदर store होती एक store on your computers by the website यानि वो particular website के द्वारा आपके computer के अंदर store की जाती है वो क्या कर सकते है It can track your page visit वो आपने कब और कहां पर page visit किया था एक unique identifier के तोर पर उसको identify करेगी and also वो check भी कर सकते है कि क्या particular authorized person ही login करने के बाद content को use कर रहा है कि नहीं कर रहा है तो इस टाइब के operation perform करने के लिए जादा तर cookies का use होता है कि page level पर अगर tracking करना है तो cookies use होता है अब cookies होता क्या है cookies कोई separate चीज नहीं है वो आप ही की website का piece of file होता है जो एक part होता है जिसको हम tracking purpose के लिए use करते है तो वो एक unique ID contain करता है जिसकी वज़े से हम unique tracking कर पाते हैं तो cookies don't have a much identifying information आप cookies को ज़्यादा अलग अलग तरीके से identify नहीं कर बाऊगे actually website store is on correspondent file यानि website जब अपनी है correspondent file को reference बना के store करता है तो उसको हम cookie क्याता है एन उसको cookie ID से match करता है for record on server यानि कि अगर future reference में अगर हमें उसको use करना हो जो store के file हो तो उसको एक unique ID दिया जाता है जिसके बेस्पशे हम server पर उसको identify करते हैं जब दूबार है उसकी ज़रूद पड़े जिसकी वज़े से हम understand कर सकते हैं कि visitor कितनी बार return हो रहा है कितनी बार वो second time आया है कौन से नए visitor है how long between visit यानि उन्होंने first visit कब क्या था और दुबारा वो visit कब कर रहे है उन्होंने कौन से advertisement पर click की तो यह से भी चीज़े जो cookie store होती है और उसका एक correspondent ID होता है उसके basis से tracking करना easy हो जाता है so website like facebook and google जो cookies का use करते है basically tracking purpose के लिए बहुत सारी जगा पर आपने दिखा होगा कि जब आप किसी page पर कोई electronic item या फिर कोई भी add पर click करते हो या फिर कोई भी website की product को सिफ view करते हो तो जब बहुत सारी अलग अलग website पर अधर जगा पर जाओगे न तो वो आपके interest को track करके अधर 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 location पर वही product के related आपको advertisement दिखा के आपको pitch करने की कौसिश करते है for example अगर आपने कुछ add to card में रखा है तो वो add to card वाली चीज़ आपको वहाँ पर दिखेगे कि we are missing you, come back and complete your transaction तो वो सभी चीज़े cookies के ज़़िए track हो सकती है for example जो ads Google पर दिखती है जैसे कि मैं एक आपको example देता हूँ आपको जैसे Google के through a advertisement दिखी और आप दूसरी एक website पर जाते हो पर आसके related advertisement दिखाने की कोसिश करते है जो चीज़े आप ज्यादा तर like करते हो आपको convince करने की कोसिश करते है कि आप आधार transition पूरा करो या फिर आप ये product को purchase करने के लिए जाओ ये बहुत ही ज़रूरी है कि अब cookies के बाद एक most important चीज़ आती है उसको का जाता है tracking pixel ये cookie से भी जादा important है क्योंकि ये जो information होती है वो server पे store करता है not on computers tracking pixel कुछ नहीं होता ये transparent image होती है जिसको tracking purpose के लिए use किया जाता है जो एक unique idea के साथ continue होती है इसको क्या होता है कि हम इस particular image को track करते है and convert after the user visit the ad यानि जिस तरीके से हम ये transfer image को use करते है particular ad पे जब visitor visit करता है तो इसके बाद हम ये particular transfer image को track करते है और track करने के बाद इसको locked कर देते है हमारे पास store कर देते है so for example आप देख सकते हो यहाँ पर एक tracking pixel जैसे एक छोटी सी image होती है जैसे pixel.gif यहाँ पर आप देख सकते हो तो ये website पे एक छोटी सी image होती है जो tracking purpose के लिए हम use करते है अब ये कैसे track करती है actually मैं ये file server पे store होती है और जब भी ये file server पे every time server ask for this file it's locked यानि जब भी ये जो store हुई file है call होगी तो उतनी बार उसके lock पड़ेगे lock पड़ेगा है मतलब कि वो track होगी कि वो कहाँ पर call होगी जितनी बार उसके click होगा वो file उतनी बार locked करेगी यानि ये सिफ name नहीं होता जैसे pixel.gif वो तो मैंने commonly represent करने दिया है बट वो उसके साथ एक id भी contain करता है जैसे कि ये pixel.gif सिफ gif नहीं होता ये उस तरीके का id होता है there is a pixel.gif id 456 something something एक uniquely identification के लिए number भी contain कर रहा होता है ये particular image के साथ यानि जो particular transfer limit होती हो उसके साथ so server ये successfully ये image को deliver करता है because other text with the pixel code is relevant यानि जो particular image के साथ जो code available है वो relevant है इसलिए server को कोई ज्यादा authentication में problem नहीं आता image को pass करने में although it keep a record of it यानि फिर भी जब भी image call होगी तब वो अपना एक locked create करती है और वो track होती है so हम इसको use कर सकते बाद में transaction के लिए जो भी transparent image है उसको बाद में transaction को track करने के लिए use कर सकते for example to be particular user advertising event for example मैं एक जैसे कि particular user का particular advertisement और event को track करता है particular advertisement और event को use करता है तो वो जब भी वो advertisement और event को use करेगा तब वो tracking pixel का use किया जाता है आप use कर सकते हो अब example मैं आपको दिखा हो तो मैं बस ticket booking का example देता हो for example किसी XYZ bus ticket booking company के उपर website के उपर आप जाके किसी button पर click कर तो booking के लिए तो वहाँ पर यह tracking pixel के जरीए वो track होता है कि आपने particular button पर click किया है वो वहाँ से impression क्या click किया है किस time पर किया है हर एक detail को वो track करता है जब आपने particular booking button पर click किया है तो means कि आप चाहते हूं कि आप bus book करने के लिए जाओ तो आप sheet वगेरा जब select करोगे price वगेरा जब select करोगे बट अभी तक आपने पूरे transition को complete नहीं गया है तो यह जो अब तक रहा tracking वह वह सिर्फ इतना होई कि कि कितने लोगों ने आपके bus booking वाला जो option था उस पर जाके tick किया है तो उतना track हो सकता है अब जो भी payment confirmation page है उस पर आप एक और tracking pixel एक और cookie set कर दो जहांसे हमें पता चले कि जब भी वह payment confirmation वाला page call होगा तो एक हमें confirmation मिलेगा सामने से और वह वापस एक confirmation जो cookie मिलेगी उस id के जरी हम समझ सकते कि जो यहां से click करके गया था उसमें से कितने लोग confirmation तक पहुँचे और कितने लोगों ने successfully वह transaction को complete किया तो वहाँ से हम हमारे conversion ratio को identify कर सकते तो इस तरीके से यह पूरा tracking pixel काम करता है और जो भी advertising platform होते है वो connects to the dot यानि कि वो पूरी advertising platform होगा वो जहां पर confirmation page जहां पर click हुआ और जहां से click initiate हुआ था और पता चलेगा कि कितने लोग आते कितने लोग click करते है और कितने लोग conversion तक पहुँच तो हमें conversion identify करने में easy हो हो जाएगा so you can check track some another factors like हम tracking pixel के से यह बहुत सारी another चीज़े बहुत सारी other चीज़े भी track कर सकते हैं जैसे how long since been the click कितने time हो चुगा उसने last में click किये click directly from the last click or maybe user show on advertisement and purchase without clicking so हम बहुत सारी other चीज़े भी track कर सकते हैं tracking pixel के जड़े कि कितना time हो गया last click की है और click directly from last यानि जो भी last click की थी वो directly click की थी और उसके through आगे operation perform करने के लिए गए और उसके बाद हम इस तरीके से पुरा analytics कर सकते है cookie और tracking pixel के जरिए हम cookie और tracking pixel में और depth में जा सकते हैं बड़ी एक back end procedure होती है जो tracking वगेरा करती है हमें सिर्फ इतनी information काफी है कि हर एक page पे activity cookies और tracking pixel के जरिए track होती है हमें उसमें कोई customization करना नहीं है वो tracking होता ही रहेगा और हमें सिर्फ इतना high level of overview enough है अगर हमें आगे digital marketing में बढ़ना है बढ़ना है बढ़ना है इतना make sure है कि हर एक page पे हर वो activity जो आज आप digital marketing एंदर परफर्म करते हो वो ट्रैक होती है त्रॉक कुकिस और tracking pixel आप इसी तरीके से इन चीज़ों को properly setup कर सकते हो और हर एक चीज़ को आप track कर सकते हो और information को gather कर सकते हो जैसे आप और better decision लेपाओ और जैसे कि हम analytics के साथ deal करें Google analytics की बात करें तो बहुत साथ detail वहाँ पर track होती है like CPC, impression, cost और number of clicks कितने आई कौंसे resource के थू आई तो it's better to understand cookies and tracking pixel as well so I hope you get the knowledge about cookies and tracking pixel and how online analytics is working thank you so much for watching इस वीडियो में देखा how online analytics works, next वीडियो में देखा है create and track the goal